Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ aloo badi ki sabji, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में और बनाने का जो तरीका है वो बहुत ही सिंपल है। तो चलिए इस सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है सौ ग्राम बड़ी। तो ये बड़ी उड़द की दाल और पेठा वाला जो कद्दू आता है ना, उससे बनाया जाता है। लोग इसे बना करके साल भर स्टोर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने नहीं बनाया है ना तो कोई बात नहीं, ये मार्केट में भी मिलती है। बड़ी के नाम से आप इसे किसी भी जनरल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। इसकी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो एक बार बना के आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले हम बड़ी को क्या करेंगे, पानी में वॉश कर लेते हैं। हमें पानी में इसे भिगाना नहीं है, सिर्फ वॉश कर लेना है। तो ये हमारी बड़ी जो है वॉश हो गई है, इसे अब मैं रख देती हूँ और बाकी की तैयारी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको इस सब्ज़ी को तड़का देने का एकदम नया तरीका बताऊँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये सूखे लाल मिर्ची लिया है और मिर्ची का मैं यहाँ पर बीज निकाल रही हूँ। तो इस तरीके से आप मिर्ची का बीज थोड़ा सा निकाल लीजिए। इससे जब हम तड़का देकर सब्जी बनाएंगे ना, बहुत ही जो है स्वादिष्ट लगती है सब्जी और तड़के का जो फ्लेवर रहता है वो एकदम हटकर अलग रहता है। उसके बाद यहाँ पे ले लिया है मैंने आलू। तो मैंने यहाँ पर ये तीन आलू को मीडियम टुकड़े में जो है चॉप कर लिया है, छिलका उतार देंगे। इसे पानी में रखा मैंने ताकि काला ना पड़े। उसके बाद सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा है मैंने और इसमें हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे क्योंकि हमें बड़ी को यहाँ पर फ्राई करना है। तो ऑयल में डालिए, बस अलट पलट करते हुए दो तीन मिनट में आपकी बड़ी फ्राई हो जाएगी। जैसे ही आप देखो कि लाइट ब्राउन कलर आ चुका है कुछ इस तरीके से, ये देखिए, इसे हम बाहर निकाल करके रख लेंगे। इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना। अगर आप इसे ज़्यादा फ्राई कर दोगे ना तो ये जो है टेस्ट चेंज हो जाएगा, जलने लगती है, फिर बहुत जल्दी ये फ्राई होती है। तो सारी बड़ी को मैंने फ्राई कर लिया है। अब सब्जी बनाने के लिए एक चम्मच भर करके ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद हम यहाँ पर लाल मिर्ची का बीज ऐड करेंगे। जैसे ही आप देखो कि बीज का जो है कलर हल्का सा चेंज हो गया है, क्रैश हो गया है, कुछ इस तरह से दिखाई देने लगा है ना। अब इसमें हम डालेंगे प्याज बारीक चॉप की हुई। इस सब्जी में हमें जीरा वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हमें प्याज को मिक्स करते हुए दो मिनट तक पकाना है। जैसे ही आप देखो प्याज आपकी हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है, इसमें हम आलू ऐड करेंगे। आलू को पानी से बाहर निकाल करके जो है मैंने रखा था, इसे हम यूज़ कर लेते हैं और मिक्स करेंगे। प्याज को मैंने यहाँ पर एकदम सॉफ्ट रखा है क्योंकि जब हम इसे मिक्स करते हुए आलू के साथ पकाएंगे ना तो प्याज का कलर देखिए डार्क हो गया है। लगभग पाँच मिनट का टाइम हो रहा है मैंने इसे मिक्स किया हुआ है। अब इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं।
फिर से मिक्स करिए और फिर से इसे पाँच छः मिनट तक पका लीजिए। नमक डाल देने से आलू आपका जल्दी पक जाएगा। जैसे ही आप देखो कि आपका आलू अच्छे से पक चुका है, आप चाहे तो प्रेस करके चेक कर सकते हैं आलू को। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर ये दो टमाटर मीडियम साइज़ का लिया हुआ है, बीच में जगह बना करके और टमाटर को हम ऑयल में ऐड करेंगे। टमाटर को चारों तरफ से आलू से ढक देते हैं ताकि टमाटर हमारा जल्दी से पक जाए। अगर आलू कच्चा रहेगा और आप टमाटर डाल दोगे ना तो खट्टे की वजह से जो है ना आलू नहीं पकेगा, इसलिए पहले आलू हमें पका लेना ज़्यादा ज़रूरी है। इसे ढक करके हम तीन चार मिनट के लिए छोड़ देते हैं जब तक कि टमाटर हमारा पक ना जाए। तो ये चार मिनट के बाद मैंने कैप उठाया है और गैस का फ्लेम मीडियम रखा था मैंने। टमाटर हमारा जो है सॉफ्ट हो चुका है, इसे मिक्स कर दीजिए अच्छी तरह से। जब आप देखो कि ऑयल काफ़ी अलग-अलग दिखाई देने लगा है, टमाटर गल चुका है, फिर इसमें हम ऐड कर देते हैं लाल मिर्ची पाउडर। तो ये सब्जी जो है ना थोड़ा स्पाइसी रहेगी तो खाने में ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी, इसलिए मैंने एक चम्मच भर करके लाल मिर्ची पाउडर यूज़ किया है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। मसाले को मिक्स कर देते हैं। अब इसमें हमें ऐड करना है पानी। तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए ना उस हिसाब से पानी यूज़ करिएगा, लेकिन हम इसमें बड़ी ऐड करेंगे ना, बड़ी जो है ना पानी सोखेगी, इसीलिए हम थोड़ा सा ज़्यादा पानी यूज़ करेंगे। तो ये मैंने एक कप यूज़ किया है पानी। मिक्स कर देते हैं हम और इसमें ऐड कर देते हैं हरा धनिया बारीक चॉप करके थोड़ा सा। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और अब इसमें हम ऐड कर देंगे बड़ी। बड़ी ऐड करने के बाद आप इसे मिक्स करिए और लगभग कि आठ से दस मिनट मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दीजिए ताकि बड़ी हमारी पक जाए। इस सब्जी में आपको किसी भी प्रकार का सब्जी मसाला, गरम मसाला यूज़ नहीं करना है, सिर्फ हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर से ही बनाना है। बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी खाने में। तो मैंने यहाँ पर ये आठ मिनट के बाद कैप उठाया है और आप देख सकते हैं बड़ी हमारी जो है ना साइज़ में बड़ी हो चुकी है और अच्छे से पक चुकी है। कलर भी आप देख सकते हैं सब्जी का बहुत ही प्यारा सा कलर है। फ्लेम ऑफ किया है मैंने और सब्जी को मिक्स करके आपको दिखा रही हूँ। बहुत ही बढ़िया ये सब्जी बन करके तैयार हुई है। चावल, रोटी, पूरी, पराठा किसी के भी साथ आप इसे सर्व करोगे ना, सभी के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। उम्मीद करती हूँ कि आलू बड़ी की ये सब्ज़ी आप लोगों को पसंद ज़रूर आई होगी। आप लोग बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.